नमस्कार मा चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको लेकर जा रहे हैं आभानेरी जहां पर हम देखेंगे चान बावडी यह है वोर्ड की सबसे बड़ी बावडी है इस बावडी की आकरतिए वरगाकार है इस बावडी का निर्मान राजा मिहर भोज्ने करवाया था इनहें चान बावडी का नाम चान बावडी रखा गया यह B од Y nova मंजिला है और इसमें लगभग 3500 सीडिया है और इसकी घहर है लगभग सौफिट से भी ज्यादा घहरी है अभानेरे गाउ नेशनल हाइवे 21 परिष्टित है यह दोसा के पास सिकंद्रा से होते हुए हम यहां गाउं में पहुझ सकते हैं तो हम पूंच चुक है अभानेरी गाउं कुछी देर बाद में हम पहुचेंगे τα चानदवावडी में एक चानदवावडी के बाहर का सीन है यह थे यहां पर चोटी चोटी दुपाने बनीवी है तो में टी कर चुके हैं चांड बावडी के अंदर और हम एंट्री कर चुके हैं चांद बावडी के अंदर यह चांद बावडी का बाहर का इस त्रस्षे है और मस्ती करते हैं हम चांद बावडी पहुचेंगे हमने सबसे पहले टिकेट ली और टिकेट लेने के बार में हम चांद बावडी के अंदर एंट्री करेंगे तो मैं एंट्री करें चांद बावडी के अंदर आप हमारी इस वीडियो में अंतितक बने रहे ना आज हम आपको दिखाएंगे चांद बावडी और चांद बावडी के बारे में बताएंगे जो राजिस्तान में बहुत सारी बावडी है 112 इन 112 बावडी में सबसे बड़ी अगर कोई बावडी है तो यह बावडी है इस बावडी को यहीं क्यों बनाया गया बावडी कहीं बनाया जाय सकती थी बावडी यह बनाया लहीं इसकी जो नदे को जड़ाप यह लिए पीदिक नीघ है उनी निचने से पानी आता रहें एक तो आननान नती और एक सामाने दी तो थो निदिक इस फोने कवेसने निचे से पानी आड liगा और अपर के पानी भरसेंगा तो बिना पाने के बावड यह दक्षिन और यह पस्चिम का इससा है आठी नव इसा आप दी गई एट नाइ सेंच्वरी वो 16th to 18th सेंच्वरी तो अपनी खुबसुत बावडी के लिए जानी जाती है चांग बावडी के लिए जाती है चांग बावडी है विश्गी इसले बावडी बावडी बनी गई इसके लंबावडी बराबर इसले इसके राण प्लान है और इतिक पूरी बावडी कहीं नी है पूरे वड़ ने कारण है के फिरमों की है इंदा के लिए हिंदी फिमों की बल्कि अंग्रेजी फिर्मों की उसके बाद यह लैम्नाट हो गई और जितने दों हिंधों स्तानी तो नेकल अपनी आर्किटेक्ट बग्के अपनी आर्ट और आर्किलोजी के लिए जानी जाती है चोड़ी जी का आपानेरी आपानेरी से माजने लगाया गया कि चादनी राज में जब चांज चंकेगा दमकेगा आपा देगा इस वज इसका नाम पड़ा आपानेरी सिटी ऑफ गलोड अभी नेशनली प्रोटेक्टेड मॉनुमेंट है उनिस्टा ताउन में वोशिप कर दिया और तीन साल पे लें टिकेट शुरू हो गया तिकेट शुरू होने के बाद इस जागे बेले बड़ेगे अब लोग आने लगें देस और विजेस और अभी विजेस अब तेरह पंजब पैसट फिट पैसट फिट को आप अपने बेटर में बीटर में तो निस पॉंट पांच लेटर एडिशन वे बात्रूम है मैं वाजा एडिज के लिए जिसमें चाली लगई लगें कोने पर तांगि लेडी कूट सी आउटसाइट इस लिए इसको कवर कर अब अब इससाए जाका पुतर बेखें, वह रिए, अगर आपको यहां जखता जादा है तो पानी को खेछने के लिए रहंत चलते थी थी जब पानी का अफिकता जाद चलते थी तो पहले क्या हुत, जब फेले की जमाने में लोड का फिए बाञ het जुड़ गया तो दे गेट वाटर वीद वाटर पर जब इस तरह की जब फैसलेटी की नहीं तो इस तरह के स्ट्रेक्टिर बनाते थे थाकि पाने को सेज़ के रख सके जब बड़सा चले जाते थी इस पानी को यूज में लेते थे पीने के लिए नाने दोने के अब कि राश जो मैंने ती देखे थी आफ टो मैं कॉलिवड मोवी कुछ हिंदी फिल्मों की फीज़ी हुटिं हुए है सलाम इश्ग जिसमें गोविंदा आयता है जे गाइड मनगे फॉरन एडियों का इरें एक फिल्म बनी थी बूल बल आईया जिसमें में इसे पाइलगा डासंग आठ में इसको राजिक ग्राम का दर्जा मिला उसके बाद गवर्मेंट अपिसमें कुछ इंटेस्ट लेने लगी है विकि इस जगे का नाम आबाने रियो और मॉनुमेंट का चांद बाओडी हो जब चांद बाद में जब चांद बाद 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 आबाद इसे विज से तो नाम पड़ा है इसकी पहचान मन गई और आपने लगे और आते रहेंगे बाद आपने लगे यह जगे ना इसे में आपने देखो यह जगे ना कोड़ने ट्राइंग डेलियो घ्रगरा बह्या है तो यह वैल कनेक्टिटी विटी अप टो रेल से अगरा आना चाहें तो पास का एक रहल जख्यान बाद इक यहासे महूं उप अर इस रहाज़ाब आप जैसे लोग तूरिस्त हैं कोई महराश से आरा है को गुजरात से आरा है अभी तो के डॉमेश्टी टूरिस्ट आरे लेकिन जब कोरना पीरेड नहीं था उसे पहले जिते हिंदुस्तानी नहीं आते तो उसे कहीं जाता साथ समयर पार्सन होगा आने के सबसे बड़ी वज कि लाइंद आप और यहां पे कुछ मूर्तियां रखी भी है जो खंडित है आप देख सकते हैं खंडित मूर्तियां कि कि अब और अब बुए पुर्व और यह क्लाकरती हमारे देश की संस्क्राटियों सब्वेता है जो आप देख रहे हैं इस बावड़ी में 33,000 करोड देवी देवताओं की चित्र भी दिखाय गए है जो की बहुत ही शामदार आकर्शन और कलात्मक तरीके से बना हुआ है आप हमारी इस वीडियो में यहां की जो कला करती हैं नकासी है वो देख सकते हैं यह सब खंडित मूर्ति हैं इन मूर्तियों को पूरा तक्त भीवाग ने संभाल कर रखी है क्योंकि यह हमारे देश की सब्केता संस्क्रति हैं और हमारे देश की संस्क्रति पूरे विश्व में फेमस हैं क्योंकि यह की सिए्वाइब की संस्क्रति यहां ने रही हैं झाला हमारे गिये का राओी हैं क्योंकि आला है क्योंकि वीएमें टे विधा हैं तॉप्र टो वागत तो है दो प्याइब है टाइब है अए अग्या है अगर टॉप इसे ही मूरते यहां पर आपने रिचान बावड़े रखिवी है खंडित मूर्तियां है यह बहुत है है हमारी संस्कृति शब्यत्य की प्रतीक है उससे में जो राजा महाराजा है उन्होंने बनवाई थी इन्हें हमें संभाल कर रखना है हमेशा के लिए जहां तक है कौशिस है इनको संभालें यह एक पिलब कि यह कि इसके लगताव से देख सकते हैं आप कितने प्यारी कितने बारे कि से कि कि अब आख दो कि अब कर दो कि अब दोना टो ऊंड जो और टोन जो अब दो कर दो कर दो कि अगले लुदोर नहीं झाले सही है कि अगले कि अंग आंग एड़ एड़ोर रहीं हम झाले से जहीं प्रेड़ में लुदोर टेमी झाले से अग्ट जब सिजब का लिया। झाल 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 झाल